Hello everyone, welcome back to my YouTube channel EDU Rocket. Friends, BES 127 की नेक्स्ट वीडियो है जिसमें हम लेकर आए हैं achievement test versus diagnostic test. क्या होते हैं दोनों टेस्ट, दोनों में डिफरेंस आइए देखते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में भी देखा था कि Achievement Test और एप्टीट्यूड टेस्ट में से Achievement Test का जो फोकस होता है वो इस चीज़ पर होता है कि हम कितना लर्न कर चुके हैं, वो हमारी करंट परफॉर्मेंस को एसेस करता है, एवेल्युएट करता है हमारी मोर स्पेसिफिक कॉम्पिटेंसीज जो हमने रिसेंटली लर्न की होती हैं। कंटेंट वैलिडिटी पर फोकस रहता है, मोर एक्सपोजर होता है कंटेंट पर, इवेल्युएट करता है product of a course of training और इवेल्युएट करता है इफेक्ट्स ऑफ नोन और कंट्रोल सेट ऑफ एक्सपीरियंस। इसके अलावा हमने ये भी देखा था कि ये रेफर करता है to more formal test that have been design to show mastery of a particular syllabus. और इसके दो एग्जाम्पल हमने देखे थे, टीचर मेड टेस्ट और अगला WIAT यानी वेक्सलर इंडिविजुअल Achievement Test, और जिसमें हमने दो टाइप के बारे में बात की थी, स्टैंडर्डाइज्ड और टीचर मेड, जो ओरल, रिटन और प्रैक्टिकल किसी भी फॉर्म में हो सकता था। अब यहाँ पे हम देखते हैं ये दो टेस्ट में क्या डिफरेंस है अचीवमेंट और डायग्नोस्टिक। तो अचीवमेंट एसेस करता है कि हमारी अचीवमेंट कितनी है in any subject based on a set of objective, जबकि डायग्नोज क्या करता है, सॉल्व करता है जो भी हमारी एग्जैक्ट डिफ़िकल्टी होती है जो फेस्ड होती है बाय लर्नर्स। Achievement Test एक वाइड कंटेंट एरिया को कवर करता है, जबकि डायग्नोज एक स्पेसिफिक डिफ़िकल्टी वाले कंटेंट एरिया पर फोकस्ड रहता है। अचीवमेंट जो है वो क्वांटिटेटिव होता है नेचर में, जबकि हमारा जो डायग्नोस्टिक है वो क्वालिटेटिव होता है, क्वालिटेटिव में बिलीव करता है। अब जो नेक्स्ट है, देखिए Achievement Test में हम स्कोरिंग को इम्पॉर्टेंट मानते हैं, स्कोर करना, ग्रेड करना, मार्किंग वगैरह करना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, जबकि डायग्नोस्टिक टेस्ट में इसमें कोई स्कोरिंग नहीं होती है। इसमें बच्चे की डिफ़िकल्टी लेवल को देखा जाता है और उसको रेक्टिफाई करने के लिए काफ़ी रेमेडियल स्टेप्स जो हैं वो उठाए जाते हैं। नेक्स्ट क्या है, Achievement Test में आप कॉम्प्लेक्स आइटम्स को भी इंक्लूड कर सकते हो, जबकि डायग्नोस्टिक में सिर्फ सिंपल आइटम्स को ही इंक्लूड किया जाता है। Achievement Test में एक फिक्स्ड टाइम लिमिट होती है, जैसे कई बार आपने कोई कॉम्पिटिटिव लेवल टेस्ट दिया होगा, वहाँ पे देखा होगा टाइम बाउंडेड होते हैं, जबकि डायग्नोस्टिक जो टेस्ट होते हैं उनमें कोई भी टाइम लिमिटेशन नहीं होती है। Achievement Test में कोई भी अटेंशन नहीं दी जाती है टू माइन्यूट डिटेल्स, जो छोटी छोटी डिटेल्स होती हैं उस पर कोई अटेंशन नहीं होती, जबकि डायग्नोस्टिक टेस्ट में पर्टिकुलर एवरी जो पॉइंट होता है, एवरी माइन्यूट जो डिटेल्स होती है उसको फोकस में रखा जाता है। Achievement Test जो है कुछ नॉर्म्स, रूल्स, रेगुलेशन को फॉलो करता है, जबकि डायग्नोस्टिक में कोई भी रूल्स रेगुलेशन को फॉलो नहीं किया जाता है। देखिए Achievement Test मैंने ऊपर भी बताया था कि असाइन करता है प्रॉपर रैंकिंग और ग्रेडिंग सिस्टम को, जबकि जो डायग्नोस्टिक है उसमें मार्किंग का कोई इंपॉर्टेंट रोल है ही नहीं। Achievement Test मेज़र करता है कि how much a student has achieved, कितना उसने अचीव कर लिया है, जबकि डायग्नोस्टिक जो है वो मेज़र करता है कि how much a student has not achieve, जो वो अचीव नहीं कर पाया, किस वजह से नहीं कर पाया है, क्या कारण रहे हैं। नेक्स्ट जो है Achievement Test, ये टेस्ट करता है कि कॉम्प्रिहेंशन और प्रोग्रेशन कितनी हुई है एक बच्चे में, कितना उसका अंडरस्टैंडिंग लेवल हुआ है इंक्रीज, जबकि Diagnostic Test में उसको फॉल्ट और जो ड्रॉबैक्स होते हैं उसको डायग्नोस किया जाता है। देखिए Achievement Test इंडिपेंडेंट है, इसको करने के लिए आपको पहले किसी टेस्ट को लेने की नीड नहीं होती है, लेकिन जब भी आप Diagnostic Test को लेंगे तो आपको हमेशा एक Achievement Test लेना पड़ेगा, उसके बाद आपको ये जो Diagnostic Test है वो फॉलो करना पड़ेगा। नेक्स्ट Achievement Test जो है specified number of test items को अपने अंदर कंटेन करता है, जबकि Diagnostic Test में जो टेस्ट आइटम्स होते हैं वो काफ़ी रिपीटेटिव होते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमने अचीवमेंट और Diagnostic Test के बारे में बात की है। आप इसकी जो पीडीएफ है वो हमारे telegram चैनल से भी ले सकते हो और WhatsApp group भी ज्वाइन कर सकते हो। इसी के डिस्क्रिप्टिव बॉक्स में हमने सारे लिंक आपको प्रोवाइड कर दिए हैं, आप किसी भी प्लेलिस्ट में जाकर कोई भी वीडियो देख सकते हो। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। And still then bye bye and take care friends.